Hello friends, आज हम घर पर ही बनाएंगे Amul butter जैसा बटर। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक खाली बाउल और इसमें मैं ले रही हूँ एक कटोरी मलाई। फ्रेंड्स, ये मलाई मैंने तीन दिन की ली है और इसे बटर को बनाने से पहले हम छः घंटे तक फ्रिज से बाहर रख लेंगे ताकि मलाई हमारी सॉफ्ट हो जाए और इसमें किसी भी तरह का कोई लम्स ना रहे। अब इसमें हम डालेंगे एक चुटकी हल्दी और इसके साथ ही हम ऐड करेंगे आधा चम्मच नमक। अब हम इसे अच्छे से मलाई में मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे फ्रिज का ठंडा पानी। मैंने यहाँ पर एक ग्लास पानी डाला है। अब इसे हम चम्मच की मदद से आसानी से मिक्स कर लेंगे। इससे हमारा बटर बड़ी आसानी से निकल जाएगा। अगर आपके पास इस तरह का हैंड विस्क है तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने थोड़ा पानी और डाला है और इसे हम विस्क की मदद से एक मिनट तक चलाएंगे। एक मिनट में हमारा जो बटर है ये अलग हो जाएगा पानी से। और ये पानी आप फेंकिएगा नहीं, इसे आप कढ़ी वगैरह बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा बटर बनकर रेडी हो गया है। तो अब मैंने सारा पानी इसका अलग कर लिया है। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक स्क्वायर बॉक्स। इसमें मैंने बटर पेपर यूज़ किया है। आप चाहें तो फॉयल पेपर या कोई प्लास्टिक शीट इसमें लगा सकते हैं। और इसमें हम हमारा बटर जो है वो अच्छे से सेट कर लेंगे और इसे फ्रिज में रखेंगे दो घंटे के लिए। फ्रिज से दो घंटे बाद मैं इसे आपको निकाल कर दिखा रही हूँ। ये कितना अच्छा बनकर रेडी हुआ है और बिल्कुल हमारे मार्केट जैसे Amul butter जैसा ही ये देखने में भी लग रहा है। इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि ये हमने घर पर बनाया है तो ये बहुत ही हेल्दी भी है। तो फ्रेंड्स, आपको मैं इसे कट कर कर दिखा देती हूँ। ये बहुत ही आसानी से कट भी हो जाएगा क्योंकि ये बहुत ही अच्छा और सॉफ्ट बटर बनकर रेडी हुआ है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसके अलग-अलग पीसेस आप फॉयल पेपर में लपेट कर भी रख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you friends.